Hello everyone, good afternoon to all of you. So आज की class में हम कंटिन्यू करने जा रहे हैं line balancing, और इसमें आज हम डिस्कस करेंगे line balancing का प्रोसीजर। लेकिन प्रोसीजर डिस्कस करने से पहले आपको रिमाइंड करा दूं कि अगर आपने पिछली वीडियोस नहीं देखी हैं तो उसको देख लेना, क्योंकि उसके बिना आज की class में समझ नहीं आने वाला। और अगर आपने देखी भी है और कुछ दिन हो गए हैं तो उसे रिवाइज जरूर कर लेना, क्योंकि जो उसमें कंसेप्ट थे वो आज यूज होने वाले हैं आज की class में। ठीक है, करें स्टार्ट। तो आज हम डिस्कस करेंगे line balancing प्रोसीजर। अब line balancing प्रोसीजर को मैं एक एक स्टेप को आपको एक्सप्लेन नहीं करने वाला, इसको आप बाद में नोट्स में से रीड कर लेना। The point is, मैं सीधा एक क्वेश्चन के थ्रू आपको एक्सप्लेन करूंगा कि एक line balancing कैसे करी जाती है। ठीक है, तो आज के लिए हमने रेडी हुए थे, तो जो लास्ट class में कंसेप्ट सीखे थे वो सारे के सारे हम आज की class में यूटिलाइज होंगे और हम देखेंगे कैसे एक प्रोडक्शन लाइन या फिर असेंबली लाइन को बैलेंस किया जाता है। ठीक है, तो क्वेश्चन क्या है, on the basis of precedence diagram. Precedence diagram revise कर दूं, ये जो हमारा डायग्राम बना हुआ है इसे हम बोलते हैं प्रीसीडेंस डायग्राम। ये डायग्राम हमें बताता है कि कौन से टास्क को किससे पहले परफॉर्म करना है। जैसे हमारे यहाँ पे ये सारे टास्क दे रखे हैं, A B C D E F, ये सारे टास्क हैं। तो प्रीसीडेंस डायग्राम देख के पता चलेगा कि भाई जो बी टास्क है उससे पहले ए टास्क का होना बहुत जरूरी है। ए टास्क के हुए बिना हम बी टास्क को नहीं कर सकते। सिमिलरली एफ टास्क है, जो एफ टास्क के पहले सी टास्क का और डी टास्क का होना बहुत जरूरी है। या मैं बोलूं अगर कोई एच टास्क है तो उससे पहले ई टास्क का होना बहुत जरूरी है। तो ये हमारा प्रीसीडेंस डायग्राम शो करता है। और ऊपर जो दे रखा है that is time दे रखा है कि हर एक टास्क में कितना टाइम लगता है। ठीक है, समझ आ गया। And task time given in the diagram, group the task into work stations. हमें डिफाइन करने हैं कि कितने workstations चाहिए होंगे और उन टास्क को डिवाइड करना है, डिस्ट्रीब्यूट करना है उन workstations में। If there is 480 productive minutes of work available per day, मतलब एक दिन में जो प्रोडक्शन लाइन वर्क करती है वो वर्क करती है 480 minutes. And the production schedule require that 40 units to be completed at output for the assembly line each day. और हर एक यूनिट की एस्टिमेटेड डिमांड या जो आउटपुट जनरेट करना है हमें that is 40 units. ठीक है, ये क्वेश्चन दे रखा है। तो क्वेश्चन में अब हमें करना क्या है, हमें workstations में टास्क को डिवाइड करना है। तो सबसे पहले स्टेप वन में क्या करेंगे हम, स्टेप वन में हम निकालेंगे साइकिल टाइम। साइकिल टाइम कैसे निकलता है, लास्ट class में डिस्कस कर रहा था, याद हो तो। क्या होता है, अवेलेबल टाइम पर पर पीरियड अपॉन में output unit required per period. क्या होता है? Output unit required per period. तो अवेलेबल टाइम कितना था? अवेलेबल टाइम लिखा हुआ था पिछले क्वेश्चन में कि 480 मिनट्स हैं हमारे पास एक दिन में, और हमारे को पर डे रिक्वायरमेंट कितनी थी? 40 यूनिट्स की। तो ये क्या आ जाएगा? 12 मिनट्स पर यूनिट। रिवाइज करा दूं सर, साइकिल टाइम क्या होता था? साइकिल टाइम वो टाइम है जितना टाइम हमारे पास अवेलेबल है, जितना टाइम हमारे पास अवेलेबल है एक दिन में एक यूनिट प्रोड्यूस करने के लिए। मतलब हमें 12 मिनट्स के अंदर अंदर एक यूनिट प्रोड्यूस कर देना है प्रोडक्शन का, ठीक है। तो मतलब अगर जितने भी वर्क स्टेशन होंगे हमारे पास, जितने भी वर्क स्टेशन होंगे उन सब वर्क स्टेशंस के पास मैक्सिमम टाइम कितना पड़ा है? 12 मिनट्स। क्योंकि हमारा टारगेट क्या है कि 12 मिनट्स के बाद प्रोडक्ट फाइनल बाहर निकल जाना चाहिए। तो अगर मान लो 12 मिनट्स के अंदर ये दे रहा होगा तभी वो नेक्स्ट 12 मिनट्स में दे पाएगा। 12 मिनट्स में मतलब मैक्सिमम टाइम कितना हो जाएगा? 12 मिनट्स। मतलब काम जो खत्म करना है वो 12 मिनट्स के अंदर करना है हर एक वर्क स्टेशन को, ताकि वो नेक्स्ट वर्क स्टेशन में 12 मिनट से पहले दे सके, या 12 मिनट्स तक करना है, ताकि टोटल जो हमारा टाइम लगे पर यूनिट बनाने में वो 12 मिनट्स लगे। अगर हम 12 मिनट्स यूनिट्स के अकॉर्डिंग प्रोड्यूस करेंगे तब भी हम 40 यूनिट्स एक दिन में प्रोड्यूस कर पाएंगे, ठीक है। This is cycle time. आगे चलते हैं, ये हो गया हमारा स्टेप 1। स्टेप 2 क्या है? हमें डिफाइन करना है कि कितने वर्क स्टेशन चाहिए। तो इसका formula क्या था सर? इसका formula था sum of task time upon में साइकिल टाइम, मतलब कितने वर्क स्टेशन चाहिए होंगे हमें। तो टास्क टाइम क्या होता है? सम ऑफ टास्क टाइम निकाल लेते हैं, 10 plus 11 plus 5 plus 4 plus 3 plus 7 plus 3 plus 11 plus 11, ये कर लेते हैं हम जल्दी से। 10 प्लस 11 हो गया हमारे पास 22, 22 plus 22 plus 5 plus 4 plus 3 7 plus 7 plus 3 plus 22, this comes out to be 65 minutes, ठीक है। तो ये आ गया हमारे पास 65 मिनट्स। और साइकिल टाइम कितना है हमारे पास? 12 मिनट्स। तो ये आ जाएगा हमारे पास 65 डिवाइडेड बाई 12, तो ये आ जाएगा 5.42, 5.42। तो 5.42 वर्क स्टेशन सही होंगे। और आपको बताया था डेसिमल्स में वर्क स्टेशन तो डिफाइन कर नहीं सकते हम, इलॉजिकल हो जाएगा। फॉर एग्जांपल मेरे को एक डिपार्टमेंट का बनाना है या एक वर्क स्टेशन बनाना है, तो एक डिपार्टमेंट होगा या दो होंगे या तीन होंगे, 1.5 का तो कोई मतलब नहीं बनता। तो इसको हम राउंड अप कर देंगे, तो टोटल वर्क स्टेशन कितने चाहिए होंगे हमें? 6 स्टेशन चाहिए होंगे।
ठीक है, समझ आ गया। ये हो गया हमारा स्टेप नंबर टू। अब स्टेप नंबर थ्री में हम क्या करेंगे, टेबल जनरेट करेंगे। टेबल क्या जनरेट करना है, ये आ गया हमारा वर्क स्टेशन, मतलब अब हम क्या करेंगे, उन सिक्स वर्क स्टेशन को काम एलोकेट करेंगे। कैसे एलोकेट करना है, बिल्कुल आसान है। देखो सबसे पहला हमारा पहला वर्क स्टेशन, पहला वर्क स्टेशन कितना टोटल टाइम है उनके पास स्टार्टिंग में अगर मैं बोलूँ तो अभी हमने बोला कि हर एक साइकिल टाइम है हमारा ट्वेल्व मिनट्स का, मतलब अगर छः वर्क स्टेशन है तो हर एक के पास ट्वेल्व मिनट्स मैक्सिमम है, उससे ज़्यादा कोई नहीं ले सकता बट ट्रांसफर करने के लिए नेक्स्ट को। तो मैक्सिमम टाइम सबसे स्टार्टिंग में हर एक वर्क स्टेशन के पास कितना है, ट्वेल्व मिनट्स, राइट और रॉन्ग। अब हम डिफाइन करेंगे सबसे पहला वर्क स्टेशन है उसे काम देना है। हमें पता है सबसे पहला टास्क कौन सा है, ए, क्योंकि ए के बिना ए के बिना बी भी नहीं हो सकता, ई भी नहीं हो सकता, आगे कोई काम ही नहीं हो सकता। तो एलिजिबल टास्क कौन सा हो गया हमारे पास, ए। क्या ए फिट हो रहा है? फिट हो रहा है का हम चेक करेंगे, फिट होने में चेक करेंगे क्या जो टाइम दे रखा है, जो टाइम दे रखा है क्या वो टोटल टाइम से कम है, मतलब जो टाइम बचा हुआ है उसमें टोटल टाइम अभी इनके पास ट्वेल्व है, हमें चाहिए कितने, टेन मिनट्स। अगर यहाँ फिफ्टीन होते तो हम ये काम ही ना कर पाते, राइट। तो फिट टास्क में हम वो टास्क डालेंगे जो टाइम के अकॉर्डिंग भी फिट हो जाए। तो हम ए फिट हो रहा है बिल्कुल, मतलब एलिजिबल टास्क में से ए फिट हो रहा है क्योंकि टेन मिनट्स ही चाहिए। असाइन किसको करेंगे, मतलब ए को ही कर देंगे हम, टास्क को असाइन कर दिया हमने, ए काम हम करने जा रहे हैं, मतलब वर्क स्टेशन ए को हमने दे दिया कि तुम्हें ए टास्क करना है। तो टास्क टाइम कितना है, टेन मिनट्स। कितना टाइम बच गया, टू मिनट्स बच गए उनके पास। फॉर एग्जाम्पल एक वर्क स्टेशन था, उसे हमने ए वाला टास्क एलोकेट कर दिया कि दस मिनट में तेरे को ये काम खत्म करना है, ठीक है। ये अभी और अच्छे से समझ आ जाएंगे जब हम आगे हम क्वेश्चन देखेंगे तो, ठीक है भाई, ए काम करना है। अब जो वर्क स्टेशन नंबर वन है उसके पास टाइम कितना बचा है, टू मिनट्स। अब नेक्स्ट काम कौन सा बचा है, देखो ए काम हो चुका है, नेक्स्ट काम कौन सा बचा है, बी बी कर सकते हैं हम और ई कर सकते हैं। तो नेक्स्ट काम कौन सा बचा है सर, बी बचा है और ई बचा है। बट देखो हमारे पास टाइम रिमेनिंग कितना है, टू मिनट्स। बी को कितने चाहिए, इलेवन मिनट्स, और ई को कितने चाहिए, इलेवन मिनट्स। तो फिट टास्क तो कोई भी नहीं हुआ, ना बी हुआ ना ई हुआ, ना बी हुआ ना ई हुआ, क्योंकि दोनों को ग्यारह ग्यारह मिनट चाहिए। हमारे पास टाइम बचा कितना है वर्क स्टेशन में, ए मिनट। तो मतलब ए को हम ना बी दे सकते हैं ना ई दे सकते हैं। तुम कहोगे भैया कोई और सर कोई और टास्क दे दो, तो कोई और टास्क हम कर ही नहीं सकते जब तक बी और ई ना हो जाए। तो आगे ये टाइम कितना हो गया, मतलब इसको आगे कोई टास्क मिलेगा ही नहीं और ये फ्री बैठा रहेगा दो मिनट, ठीक है। तो एक वर्क स्टेशन को हमने काम दे दिया है, डिवाइड कर दी, डिवाइड कर दिया है। जो वर्क स्टेशन नंबर वन होगा वो टास्क ए करेगा।
अब जब इसको फुलफिल नहीं कर सकते, मतलब जब इसका खत्म हो गया कि हाँ अब दो मिनट में कोई और काम नहीं हो सकता, तो तब आएंगे हम नेक्स्ट वर्क स्टेशन की ओर। अब सेकंड वाले को हम काम एलोकेट करेंगे, ठीक है। पहले वाले को काम एलोकेट कर दिया कि तुझे ये काम करना है बस, और उसका आइडल टाइम पता चल गया मैं दो मिनट फ्री बैठेगा, कोई और कोई ऑप्शन ही नहीं है हमारे पास, क्योंकि हमें बी या ई ऑप्शन है काम कराने का, और बी को भी ज़्यादा टाइम चाहिए काम करने के लिए, मतलब बी टास्क को करने के लिए भी ज़्यादा टाइम चाहिए, ई टास्क को भी करने के लिए ज़्यादा टाइम चाहिए। नेक्स्ट वर्क स्टेशन आता है वर्क स्टेशन नंबर टू, मतलब मान लो छः वर्क स्टेशन लगे हुए हैं तो पहले को ए काम दे दिया ऐसे हमने। अब बी का काम आया, बी का काम क्या आया, बी के पास भी जब second work station, sorry second work station के पास भी टोटल ट्वेल्व मिनट्स होंगे। सर अगर तुम बोलोगे कोई टास्क फिफ्टीन मिनट्स का है तो कभी ऐसा होएगा ही नहीं कि हमारा साइकिल टाइम उससे वो ज़्यादा है, ध्यान रखना ये बात, क्योंकि जो हमने साइकिल टाइम कैलकुलेट करा है उसी अकॉर्डिंग हुआ है कि जो ये है आराम से एलोकेट हो सके, ठीक है। अब आ जाओ ट्वेल्व मिनट्स हो गए, इसके बाद ट्वेल्व मिनट्स हैं। एलिजिबल टास्क कौन से है भैया, बी बचा है और अभी ई बचा है, क्योंकि उसके अलावा कोई और काम नहीं हो सकता, क्योंकि जब तक बी खत्म नहीं होगा तो सी और डी नहीं हो सकते, ई खत्म नहीं होगा तो एच नहीं हो सकते। अब फिट टास्क की बारी आई। फिट टास्क क्या है, ये भी कर सकते हैं हम, ये भी कर सकते हैं, दोनों फिट हो गए, बी भी कर सकते हैं और ई भी कर सकते हैं। देखो अगर मान लो, अभी बताता हूँ, चलो आगे, बी और ई दोनों कर सकते हैं। अब प्रॉब्लम आती है कि बी करे पहले या ई करे, बी करे या ई करे। अब हमें टास्क असाइन करना है क्योंकि दोनों फिट हो रहे हैं, दोनों काम कर सकते हैं स्टेशन नंबर टू, बी भी कर सकता है ई भी कर सकता है। तो अब असाइन करने के लिए हमारे पास रूल होता है। रूल क्या है, हमारे पास दो ऑप्शन है, या तो हम चेक कर लें लॉन्गेस्ट टास्क टाइम, जिसका लॉन्गेस्ट टास्क टाइम होगा उसको दे दें, या तो सेकंड ऑप्शन है या जिसके पास ग्रेटेस्ट नंबर ऑफ फॉलोअर्स होंगे, greatest number of followers. Longest task time क्या हो गया कि किसका टाइम सबसे ज्यादा है, राइट। फॉलोअर्स क्या हो गए कि बाद उसके बाद होने वाले टास्क कितने हैं, एक दो तीन चार पाँच छः, इसके बाद छः टास्क होने हैं बी के बाद, और ई के बाद दो टास्क होने हैं, तो ग्रेटेस्ट फॉलोअर कौन हो गया, बी, ई, बी हो गया। तो कोई भी एक पैरामीटर हम चूज कर सकते हैं असाइन करने के लिए, कोई भी प्रॉब्लम नहीं है, चाहे तुम फर्स्ट पैरामीटर चूज करो या तुम सेकंड पैरामीटर चूज करो। फॉर एग्जाम्पल मैंने लिया पहला पैरामीटर लॉन्गेस्ट टास्क टाइम। अब मैंने देखा भाई बी का टास्क टाइम है इलेवन मिनट्स और ई का भी है इलेवन मिनट्स, तो ये वाला तो फेल हो गया। अब मैं देखूंगा ग्रेटेस्ट नंबर ऑफ फॉलोअर्स, तो मैंने क्या देखा सबसे ज़्यादा फॉलोअर्स किसके हैं, बी के, क्योंकि इसके पास सिक्स फॉलोअर्स हैं, सी डी ई, मतलब ज़्यादा काम करना है बी के बाद, तो मैंने पहले बी काम कर दिया, क्योंकि ए ई के बाद तो सिर्फ दो काम होने हैं, दो टास्क है ना एच और आई के, बी के बाद बहुत सारे टास्क हैं, तो मैंने बी पहले कर दिया, ठीक है। अगर मान लो सर दोनों ग्रेटेस्ट फॉलोअर्स भी दोनों के बराबर होते, मतलब दोनों के बाद वाले टास्क भी बराबर होते, तो भाई रैंडमली दोनों में से किसी एक को चूज कर लेना, कोई फर्क नहीं पड़ेगा, ठीक है, समझ आ गया।
इनको इरेज कर देते हैं। तो ये आ गया, हमने बी को एलोकेट करा। बी का टाइम कितना है? 11 मिनट्स। कितना टाइम बच गया? 1 मिनट बच गया, क्योंकि अगर हमारा बी टास्क हो जाएगा तो 1 मिनट बच जाएगा। अब ये टाइम रिमेनिंग कितना है? 1 मिनट। अब कौन कौन से टास्क बचे हैं? एक हमारे पास बचा ई होना। अब बी के बाद सी भी कर सकते हैं हम, सी और डी भी कर सकते हैं, तो मतलब सी भी कर सकते हैं और डी भी कर सकते हैं। लेकिन प्रॉब्लम क्या है, ई है 11 मिनट का तो फिट नहीं हो रहा, सी है 5 मिनट का वो भी फिट नहीं हो रहा, डी है 4 मिनट का वो भी फिट नहीं हो रहा, तो फिट कोई नहीं हो रहा। तो ये जो स्टेशन है वो भी 1 मिनट फ्री बैठेगा। आइडल टाइम कितना आ गया? 1 मिनट का। ठीक है, अब नेक्स्ट वर्क स्टेशन को काम डिस्ट्रीब्यूट करने चलेंगे हम। इसके बाद भी स्टार्टिंग में टाइम कितना होगा? टोटल 12 मिनट्स। कौन कौन से काम कर सकता है ये अभी? ई काम कर सकता है, सी काम कर सकता है, डी काम कर सकता है। फिट टास्क देखते हैं, तीनों ही फिट हो जाएंगे, कोई ऐसा टाइम वाला पंगा नहीं है। तो भाई ई डी सी तीनों फिट हो गए। देखो अब आगे चलते हैं आगे, ठीक है। असाइन टास्क कौन सा होगा? हम ई भी कर सकते हैं, सी भी कर सकते हैं, डी भी कर सकते हैं, तुम कोई भी कर सकते हो। मैंने फॉलो किया कि लॉन्गेस्ट टास्क टाइम किसका है। लॉन्गेस्ट किसका है भाई? ई का है 11 मिनट, सी का है 5 मिनट, डी का 4 मिनट। तो लॉन्गेस्ट किसका है? ई का। तो मैंने ई को सबसे पहले से जो काम दिया वो ई दिया। ई का टास्क टाइम कितना है? 11 मिनट्स, 1 मिनट फ्री बैठा ये। ठीक, आगे चलते हैं। तो 1 मिनट फ्री बैठा है, 1 मिनट फ्री बैठा तो कौन कौन से काम, अच्छा ई हो चुका है, अब कौन कौन से काम बचे? सी बचा, डी बचा और एच बचा। सी हो सकता है, डी हो सकता है, एच हो सकता है, लेकिन प्रॉब्लम क्या है? फिर वही प्रॉब्लम है, फिट कोई भी नहीं होगा। 5 मिनट, 4 मिनट, 11 मिनट, तो फिट कोई भी नहीं हो रहा, तो ये भी 1 मिनट फ्री बैठेगा। आइडल टाइम कितना आ गया? 1 मिनट का। तो ऐसे तीसरे वर्क स्टेशन को भी हमने काम एलोकेट कर दिया। पहले को ए टास्क एलोकेट किया, दूसरे को बी टास्क एलोकेट किया, तीसरे को ई टास्क एलोकेट किया। चौथा वर्क स्टेशन की बारी आई। चौथा वर्क स्टेशन के पास भी स्टार्टिंग में 12 मिनट्स हैं। कौन कौन से काम कर सकता है ये? सर सी कर सकता है, डी कर सकता है और एच कर सकता है। <coughs> सॉरी, फिट कौन कौन से हो रहे हैं? ये 5 मिनट, 4 मिनट, 11 मिनट, तीनों फिट हो रहे हैं, सी डी एच। देखो अभी तुम क्या देख रहे होगे कि सर जितने एलिजिबल टास्क है वो फिट हो रहे हैं, तो भाई इस क्वेश्चन में फिट हो रहे हैं, तुम हर बार चेक कर लेना, जरूरी नहीं है कि फिट हो, ठीक है ना, तो इसीलिए बना रखा है। अब टाइम आया कि असाइन करें। हमारे पास 3 ऑप्शन है, तो ग्रेटेस्ट नंबर ऑफ फॉलोअर्स देख लें। ग्रेटेस्ट नंबर ऑफ फॉलोअर्स देखेंगे तो सी या डी में से दे सकते हैं, लेकिन मैं क्या देखता जा रहा हूँ, लॉन्गेस्ट टास्क टाइम। तो लॉन्गेस्ट टास्क टाइम किसका है? एच का है, तो एच मैंने एलोकेट कर दिया। तुम सी और डी भी कर सकते थे, मतलब सी या डी में से पहले कोई एक होगा, ठीक है। तो एच को टास्क एलोकेट करा, एच का टाइम कितना है? 11, क्योंकि मैंने फॉलो किया लॉन्गेस्ट टास्क टाइम पहले, तो 11 मिनट, 1 मिनट रिमेनिंग बचा।
एक मिनट में। अब कौन, एच भी हो चुका है, कौन कौन से काम बचे हैं? सी और डी बचे हैं। सर एफ और जी भी तो बचे हैं बेटा, जब तक सी और डी नहीं होंगे। अच्छा एक सी और डी नहीं होंगे और एफ तो जी, एफ और जी तो हो ही नहीं सकते। सिमिलरली आई भी अभी नहीं हो सकता क्योंकि जब तक जी नहीं होगा तब तक आई नहीं होगा। तो अभी काम कौन से कर सकते हैं वो? सी और डी वाला। कौन कौन से टास्क वो कर सकते हैं? सी और डी वाले। ठीक है, प्रॉब्लम वही, फिट कोई भी नहीं हो रहा क्योंकि सबके दोनों के मिनट्स ज़्यादा है, पाँच मिनट और चार मिनट। तो ये भी कितने मिनट फ्री रहा? एक मिनट। चार वर्क स्टेशन को हमने काम एलोकेट कर दिया। नेक्स्ट आती है पांचवे की बारी, नेक्स्ट पेज पे चलते हैं। अच्छा ए हो चुका है, बी हो चुका है, ई हो चुका है, एच हो चुका है। पांचवा वर्क स्टेशन की बारी आई। कौन कौन से काम कर सकता है वो सर? सी। अच्छा टाइम कितना रिमेनिंग है? एक सेकेंड, टाइम रिमेनिंग है सर ट्वेल्व मिनट्स है इसके बाद स्टार्टिंग में, क्योंकि अभी तो काम शुरू कर रहा है। एलिजिबल टास्क कौन से हैं? सी है और डी है। ठीक, फिट टास्क कौन से हैं? दोनों में टाइम हो सकता है तो दोनों फिट हैं। अब किसको असाइन करना है काम? <coughs> हमारे दो वही रूल होते थे, दो रूल क्या होते थे? Longest task time, <coughs> sorry second क्या होता था? Greatest number of followers, greatest number of followers. तो हमने देखा लॉन्गेस्ट टास्क टाइम किसका है, लॉन्गेस्ट टास्क टाइम किसका है? पाँच मिनट वाले का। तो सी को हमने असाइन कर दिया। कितने मिनट लेगा? फाइव मिनट्स। अब टाइम कितना बचा? देखो ट्वेल्व मिनट से टोटल पाँच मिनट जा चुके हैं, तो कितने बच गए? Seven minutes, right. Total time कितना बच गया? Seven minutes. अब सेवन मिनट्स इसको आइडल टाइम थोड़ा हुआ। अब ये कौन कौन से टास्क कर सकता है? सी हो चुका है, या तो डी कर सकता है, एफ भी नहीं कर सकता, सिर्फ डी कर सकता है। तो फिट टास्क भी है, क्या चार मिनट है हमारे पास? मतलब चार मिनट है, बिल्कुल है सर। तो फिट टास्क भी कौन सा हो गया? डी। तो ये डी काम भी करेगा, असाइन कर दिया इसे डी काम भी, मतलब फोर्थ फिफ्थ वर्क स्टेशन को सी काम भी करेगा, डी काम भी करेगा। टास्क टाइम कितना है? चार मिनट, राइट। तो अब रिमेनिंग टाइम कितना बच गया? तीन मिनट। वापसी आते हैं, एलिजिबल टास्क कौन सा है? सिर्फ एफ है सर। एफ देखेंगे, क्या एफ फिट हो रहा है? हाँ जी सर, तीन मिनट का है और हमारे पास तीन मिनट भी बचे हैं, तो तीन मिनट का एफ भी इसको दे दिया, असाइन कर दिया। और सॉरी फिट टास्क है एफ, असाइन टास्क है एफ, एफ चाहिए तीन मिनट का, रिमेनिंग टाइम क्या बच गया? जीरो। तो इसका कोई आइडल टाइम ही नहीं है, इसे ट्वेल्व के ट्वेल्व मिनट्स काम करना पड़ेगा और ये काम भी हो गया हमारा।
फिर आता है सिक्स्थ वर्क स्टेशन, ठीक है, इसके पास स्टार्टिंग में टोटल टाइम कितना है, 12 मिनट्स, टोटल टाइम 12 मिनट्स है। काम कौन सा कर सकते हैं, जी आर आई? सर सिर्फ जी कर सकते हैं, क्योंकि जब तक जी नहीं होगा तब तक आई नहीं होगा। तो पहले एलिजिबल टास्क जी है, क्या जी फिट हो रहा है? सर बिल्कुल फिट हो रहा है, क्योंकि 7 मिनट्स का है, तो जी को ही असाइन कर देते हैं इसको। फिट टास्क टाइम कितना है, 12 मिनट्स, इसके बाद बचेंगे कितने, 5 मिनट्स, राइट, 5 मिनट्स बचे, 5 मिनट्स को आगे लेके गए। नेक्स्ट टास्क कौन सा बचा, जी भी हो गया तो आई बचा है सर, आई बचा है, आई क्या फिट हो रहा है, 3 मिनट्स का है सर, फिट हो जाएगा, बिल्कुल फिट हो जाएगा, 3 मिनट्स का, तो आई असाइन कर दिया इसे। टास्क टाइम कितना है, 3 मिनट्स का, तो रिमेनिंग टाइम कितना हो गया, 2 मिनट्स। 2 मिनट्स में काम खत्म हो चुका है, तो ये रिमेनिंग टाइम उसका आइडल टाइम हो गया। ठीक, समझ आ गया। ऐसे हमने 6 वर्क स्टेशंस को काम को डिवाइड किया। देखा, 6 वर्क स्टेशन को काम को डिवाइड करा। अगर मैं डायग्रामेटिक शो करूं तो पहला टास्क, पहले स्टेशन को काम मिला कि वो ए परफॉर्म करेगा, स्टेशन 2 को काम मिला बी परफॉर्म करेगा, 3 को मिला ई परफॉर्म करेगा, 4 को मिला एच परफॉर्म करेगा, 5 को मिला ये तीनों परफॉर्म करेगा, 6 को मिला कि वो जी और आई परफॉर्म करेगा। तो मैंने 6 वर्क स्टेशन में टास्क को एलोकेट करा ताकि मिनिमम आइडल टाइम बच सके। अच्छा, टोटल आइडल टाइम कितना बचा, 2 मिनट्स इसके बचे, इसके तो 0 ही हैं, 2 इसके बचे, 2 4 5 6 7, तो टोटल आइडल टाइम कितना बच गया, 7 मिनट्स का। ये आ गया हमारे पास टोटल आइडल टाइम। ये हमारा टास्क 3 हो गया कि हर एक टास्क को, ये स्टेप 3 हो गया, हर एक टास्क को हर एक वर्क स्टेशन में डिवाइड कर देना। समझ आ गया, मोस्ट इंपॉर्टेंट है ये। अब देखो होता क्या है, ये सर ये फिट टास्क हमारे क्वेश्चन में तो एलिजिबल टास्क फिट भी हो रहे थे, लेकिन कभी कभार क्वेश्चन क्या आते हैं कि कुछ टास्क एलिजिबल तो हो जाते हैं लेकिन वो फिट नहीं हो पाते क्योंकि टाइम ज़्यादा होता है, ये टाइम रिमेनिंग कम बचा होता है। फॉर एग्जाम्पल अगर एफ टास्क को 4 मिनट चाहिए होते, एग्जाम्पल ले रहा हूँ, दोबारा देखना, एफ टास्क को 3 मिनट की बजाय इरेज करके दिखा देता हूँ। अभी हमारा क्या था, एफ टास्क को 3 मिनट चाहिए, एफ टास्क को अगर 4 मिनट चाहिए होते तो यहाँ पे वो एलिजिबल तो होता एफ काम करने के लिए, लेकिन फिट ना हो पाता, तो इसका रिमेनिंग टाइम 3 आ जाता। ठीक है, समझ आ गई। एक दो क्वेश्चन प्रैक्टिस करना बहुत ईजी हो जाएगा। अब नेक्स्ट स्टेप क्या करना है हमें, नेक्स्ट स्टेप निकालना है उनकी एफिशिएंसीज। तो एफिशिएंसी निकालने के लिए हम पहले निकाल सकते हैं परसेंटेज ऑफ आइडल टाइम, मतलब हमें डिफाइन करना है कितना टाइम आइडल रहा। तो उसका formula क्या है हमारे पास, idle time per cycle upon में actual number of stations into cycle time into 100। ठीक है, जैसे हमारा आइडल टाइम कितना था, 7 मिनट्स, टोटल workstations कितने थे, 6, साइकिल टाइम कितने का था, 12 का, इंटू 100। तो Six into twelve that comes out to be seventy two, seven divided by seventy two into hundred, that comes out to be nine point seven two. तो nine point seven two percent हमारा आइडल टाइम है, या इसे हम बोल देते हैं बैलेंस डिले, एक और नाम, ठीक है। और एफिशिएंसी कैसे निकालेंगे प्रोडक्शन लाइन की? एफिशिएंसी क्या हो गई? एफिशिएंसी का दो फॉर्मूले, या तो टोटल टास्क टाइम अपॉन में actual number of stations into cycle time into hundred, या फिर hundred percent minus percentage of idle time. तो अगर मैं बात करूं तो hundred minus nine point nine point seven two, तो माइनस हंड्रेड करूं, that comes out to be ninety point two eight, ninety point two eight, ये हमारी एफिशिएंसी आ गई प्रोडक्शन लाइन की। This is our efficiency of a production line. This is a whole procedure of line balancing. Starting हमें साइकिल टाइम निकालना है, फिर नंबर ऑफ workstations रिक्वायर्ड बनाने हैं, फिर टास्क को डिस्ट्रीब्यूट करना है, और प्रेजेंटेशन के लिए हम दोबारा बना देंगे प्रेसिडेंस डायग्राम अच्छा सा, फिर बाद में आइडल टाइम और एफिशिएंसी निकाल देंगे। ये स्टेप्स हमें फॉलो करने हैं line balancing प्रोसीजर में, ठीक। देखो प्रैक्टिकल लाइफ की बात करें तो प्रैक्टिकल लाइफ में तो बहुत सारे टास्क होते हैं, अलग-अलग टाइम होते हैं, तो उसके लिए हमारे पास अलग-अलग सॉफ्टवेयर होते हैं करने के लिए। बट थोड़ा सा बेसिक लॉजिक हमें इस क्लास में समझ आ गया होगा। प्रैक्टिकली के लिए हमारे पास उसके लिए डिफरेंट डिफरेंट सॉफ्टवेयर होते हैं line balancing के लिए, ठीक है। अब एक लास्ट टॉपिक और कर लेते हैं जो कि है other approaches for achieving smooth flow of production. और क्या क्या वेज हैं ताकि हमारे जो प्रोडक्शन है उसे स्मूथ फ्लो से किया जा सके, line balancing को अच्छे से करा जा सके। तो फर्स्ट आता है हमारे पास parallel work station. Parallel work station का क्या मतलब होता है कि हम एक और वर्क स्टेशन ऐड करते हैं। देखो फॉर एग्जांपल मैंने बोला तीन ऑपरेशन हैं, ये ऑपरेशन वन या स्टेशन वन यूनिट्स प्रोड्यूस करता है ट्वेंटी यूनिट्स पर आवर, ये प्रोड्यूस करता है टेन यूनिट्स पर आवर, ये यूज ऑपरेशन प्रोड्यूस करता है ट्वेंटी यूनिट्स पर आवर। अब प्रॉब्लम क्या है, ये हमारा है bottle neck operation. Bottle neck operation का मतलब क्या हो गया, मेरे को एक अल्टीमेटली दो कि मान लो प्रोडक्शन लाइन चल रही है तो मैक्सिमम यूनिट पर आवर कितने होंगे। देखो ये हर एक घंटे, हर एक घंटे ट्वेंटी यूनिट्स इस ऑपरेशन को देगा, इस वर्क स्टेशन को देगा। वर्क स्टेशन नंबर वन हर एक आवर, हर एक hour twenty units work station number two को देगा, राइट और रॉन्ग। अब इसके पास ट्वेंटी यूनिट्स आ गए हर एक घंटे, बट प्रॉब्लम क्या है, वर्क स्टेशन नंबर टू हर एक घंटे, हर एक आवर ओनली प्रोड्यूस कितने कर सकते हैं, ten units. So he can transfer only ten units each hour. तो ये हर एक घंटे सिर्फ टेन यूनिट्स ही ऑपरेशन नंबर थ्री को दे पाएगा। Operation two can transfer only ten units per hour to operation number three. अब प्रॉब्लम क्या है, इसकी एफिशिएंसी तो ट्वेंटी यूनिट्स पर आवर है, बट इसे मिल ही टेन यूनिट्स पर आवर रहे हैं, तो ये प्रोड्यूस कितने करेगा, टेन यूनिट्स पर आवर।
तो हमारी प्रोडक्शन लाइन की स्पीड क्या हो जाएगी, 10 यूनिट्स पर आवर। तो उसको सॉल्व करने के लिए हम क्या कर सकते हैं, we can arrange a parallel operation. जो भी बॉटल नेक ऑपरेशन है ना, बॉटल नेक ऑपरेशन क्या होता है, जिसके कारण प्रोडक्शन लाइन स्लो हो जाती है, उसके हम एक और ऑपरेशन कर सकते हैं कि लेट्स सपोज हमने ऑपरेशन 2 के दो वर्क स्टेशन सेटअप कर दिए। अब जब ऑपरेशन नंबर 1 21 या फिर work station number 1 प्रोड्यूस करेगा 20 units per hour, then he will not send 20 units to single workstation. What he will do, he will divide the work. मतलब वो 20 यूनिट्स तो इसको दे देगा और 20 यूनिट्स, अ, 10 यूनिट्स इसको दे देगा और 10 यूनिट्स इसको दे देगा, 10 यूनिट्स इसको, 10 यूनिट्स इसको। अब दोनों क्या करेंगे, 10 यूनिट्स पर आवर के अकॉर्डिंग प्रोड्यूस करेंगे। अब फिर वो दोनों एक ही बंदे को दोबारा 10 10 दे देंगे, और इसकी एफिशिएंसी तो थी 20 यूनिट्स काम करने की, तो वो 10 उसका भी कर लेगा, 20 उसका भी कर लेगा, 20 यूनिट्स पर आवर कर पाएगा। तो अल्टीमेटली हमारी प्रोडक्शन कितनी हो जाएगी, 20 यूनिट्स पर आवर। मतलब हमने पैरेलली जो बॉटल नेक ऑपरेशन थी उसके पैरेलली एक और ऑपरेशन बिल्ड कर दिया। This is parallel work station. ठीक, समझ आया? नेक्स्ट और को दो छोटी टेक्निक्स हैं। First is cross training. Cross training का मतलब क्या है कि वर्कर्स को ऐसी ट्रेनिंग प्रोवाइड किया जाए ताकि वो मल्टीपल टास्क परफॉर्म कर सके। मतलब एक ही वर्कर मल्टीपल टास्क परफॉर्म कर रहा है। देखो इसका एडवांटेज क्या है, अगर मल्टीपल टास्क परफॉर्म कर पाएगा तो जैसे ही ऑपरेशन 1 वाले का काम खत्म हुआ वो operation number work station number 2 में आ जाएगा, जहां पे काम स्लो हो रहा है, ताकि वर्क ऑपरेशन नंबर 2 का भी काम बढ़ जाए। या मान लो ऑपरेशन नंबर 3 वाला खाली बैठा था ना थोड़ा टाइम, तो उसे बोलेंगे भाई तू ऑपरेशन नंबर 2 में जा, वर्क स्टेशन नंबर 2 में जा, उसकी हेल्प कर। और ये लेकिन तभी पॉसिबल हो पाएगा जब हमने क्रॉस ट्रेनिंग दे सकी हो, ताकि जो वर्क स्टेशन नंबर 3 के एम्प्लॉयज हैं वो वर्क स्टेशन नंबर 2 के भी वर्क कर सकें। ठीक है, और इसे हम बोल देते हैं डायनामिक लाइन, line balancing. और अलग मत एक और मॉडल आता है हमारे पास, mixed model line. Mixed model line क्या है कि हर एक प्रोडक्शन लाइन को ऐसे डिजाइन किया जा सके ताकि वो मल्टीपल प्रोडक्ट्स को एक साथ टैकल कर सके। मान लो अगर कोई प्रोडक्शन लाइन है वो सिर्फ एक प्रोडक्ट बना सकती है, तो उसे ऐसा डिजाइन किया जाए कि अभी एक डिजाइन, एक प्रोडक्ट बन रहा है, जब दूसरे की डिमांड ज़्यादा बढ़ गई, मान लो एक प्रोडक्शन लाइन है जो प्रोड्यूस कर रही है दो प्रोडक्ट्स ए और बी, एक ऑप्शन क्या है कि हम सिर्फ ए प्रोड्यूस, प्रोड्यूस कर रही है, दूसरा क्या है बी, ताकि जिसकी ज़्यादा डिमांड होगी हम उसको ज़्यादा इजीली प्रोड्यूस कर सकें। मतलब प्रोडक्शन लाइन को या असेंबली लाइन को ऐसे डिजाइन किया जाए वो एक से ज़्यादा प्रोडक्ट्स को हैंडल कर सके। ठीक है, समझ आ गया? So that's all about line balancing. That's all for today. Bye bye, take care, see you soon.